सो फ्रेंड्स, आज के इस अपडेट में हम लोग APRIL MONTH के लिए पाँच अलग-अलग सरकारी नौकरी मीन्स गवर्नमेंट जॉब की इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। पाँच अलग-अलग डिपार्टमेंट्स यहाँ पे रहेंगे। चलिए बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सबसे पहले डिपार्टमेंट की ओर हम लोग यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहला जो डिपार्टमेंट है वो रहेगा, अ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। तो BSF में जो है ये वैकेंसी रहने वाली है। बताना चाहते हैं कि BSF में हेड कांस्टेबल के पद पर निकली भर्तियों के बारे में, इनमें दो सौ सैंतालीस पदों के लिए युवा जिनकी उम्र अठारह से पच्चीस वर्ष है आवेदन कर सकते हैं। और बारहवीं परीक्षा विज्ञान विषय में मीन्स, अ, पीसीएम होना चाहिए, साठ परसेंट अंक के साथ ही आपको जो है, अ, बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण हो, फिर वे दस पास हो या फिर उनके पास आईटीआई सर्टिफिकेट हो, तो टेंथ आईटीआई और ट्वेल्थ कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और आवेदन की जो अंतिम तिथि है बारह मई रहने वाली है। चयनित होने पर प्राप्त पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इतना जो है आपको वेतन पर मंथ बेसिस पे दिया जाएगा। तो ये था पहला विभाग और ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई। इसके बाद देखिए दूसरे नंबर का ये जो विभाग है ये रहेगा B E C I L means broadcast engineering consultant India limited. तो इनके द्वारा भी वैकेंसी है। इस विभाग में स्टाफ नर्स के पद पर पैंसठ पदों पर भर्ती निकली है, जिसमें चयनित होने के बाद कोलकाता के चितरंजन नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट में पोस्टिंग की जाएगी। इसके लिए आपको आठ मई तक आवेदन करने का समय दिया गया। क्वालिफिकेशन के लिए Nursing ग्रेजुएट होना आपका आवश्यक है। इक्कीस से तीस वर्ष उम्र यहाँ पे रखी गई है और तीस हज़ार रुपये तक जो है आपको वेतन पर मंथ बेसिस पे दिया जाएगा। तो ये तो था हमारा दूसरे नंबर का विभाग। अब हम लोग बढ़ते हैं तीसरे नंबर के विभाग की वैकेंसी की जानकारी की ओर। तो तीसरे नंबर का जो विभाग है N T M is national testing agency. तो इस विभाग में कई अलग-अलग पदों पर सात सौ नौ रिक्तियां जारी की गई हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन भी अलग-अलग मांगी गई। अंतिम तारीख तक फॉर्म फिलअप करने की सोलह मई है, मीन्स सिक्सटीन मई जो है लास्ट डेट यहाँ पे रहेगी। ऑनलाइन परीक्षा एवं स्किल टेस्ट के माध्यम से भर्ती की जाएगी। चयनित होने पर आपका वेतन जो है इतने से इतने तक का आपको यहाँ पे पर मंथ बेसिस पे दिया जाएगा। तो ये तो था हमारा तीसरे नंबर का विभाग की, अ, जो जानकारी मैंने आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड करा दी। बढ़ते हैं अगला जो विभाग है वो रहेगा SSC means, staff selection commission means कर्मचारी चयन जो आयोग है, अ, और इसमें सीजीएल कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी रहने वाली है। Staff selection commission combined graduate level का ये रिक्रूटमेंट है। सभी पाँच सरकारी रिक्तियों में सबसे ज़्यादा भर्तियां इसी विभाग में देखी जा रही हैं और सात हज़ार पाँच सौ पदों पर आवेदन कर सकते हैं। तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, अ, जो है यहाँ पे, अ, नंबर ऑफ वैकेंसी रहेंगी SSC सीजीएल के अंतर्गत। एक मई रहेगी, मीन्स आवेदन करने की जो लास्ट डेट है एक मई रहने वाली है। एक मई तक आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर दें। क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट होना आपका जरूरी है। चयनित होने पर आपका जो वेतन है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार रुपये आपको प्रति महीना पर मंथ बेसिस पे दिया जाएगा। यह वेतन अलग-अलग पदों के लिए रहेगा। इसकी जो परीक्षा है, अ, चौदह जुलाई से सत्ताईस जुलाई के मध्य रहने वाली है। तो दोस्तों ये जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का रिक्रूटमेंट है, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल SSC के थ्रू जो है, अ, जितने भी केंद्र सरकार के जो विभाग हैं इनमें अलग-अलग ग्रेजुएट्स लेवल पे ये वैकेंसी रहने वाली है। बढ़ते हैं अपना फिफ्थ नंबर का मीन्स आखिरी नंबर का जो विभाग है, तो फिफ्थ नंबर का जो विभाग है वो रहेगा UPSC, union public service commission. तो भारत के इस सरकारी विभाग में अलग अलग पदों के लिए 146 भर्तियां निकाली गई हैं। 27 अप्रैल तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए 30 से लेकर 40 तक की उम्र के लोग जो है आवेदन कर पाएंगे। चयनित होने पर चौवन हज़ार सात सौ रुपये से लेकर करीब करीब नब्बे हज़ार रुपये आपको सैलरी पर मंथ बेसिस पे दे दी जाएगा। तो दोस्तों जो भी इन्फॉर्मेशन थी मैंने कवर की और इसी तरीके से अपडेट्स आगे भी पाते रहना चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें, हर वैकेंसी का अपडेट आगे भी पाते रहें। Thank you so much.